लीजा, मोनिका और निशा पार्टनर्स हैं जो प्रॉफिट शेयर करते हैं आपस में in the ratio two is to two is to one. इकतीस मार्च 2019 को उनकी बैलेंस शीट कुछ इस तरह से है। बैलेंस शीट की लायबिलिटी साइड में क्रेडिटर्स गिवन है आपको बच्चों rupees one lakh sixty thousand, bill payable है rupees two lakh forty four thousand, employees provident fund है रुपीज़ सेवेंटी सिक्स थाउजेंड और इनकी कैपिटल्स हैं rupees fourteen lakh, fourteen lakh and rupees three lakh sixty thousand. ठीक है बच्चों, और टोटल है आपका thirty six lakh forty thousand. Asset side में आपको लैंड एंड बिल्डिंग गिवन है rupees ten lakh, machinery given है rupees twelve lakh, stock given है rupees ten lakh, sundry debtors given है रुपीज़ फोर लाख और बैंक बैलेंस गिवन है rupees forty thousand. Thirty first March nineteen को ही, जिस दिन यानी बैलेंस शीट आपको गिवन है, उस दिन मोनिका रिटायर हो गई ऑन द फॉलोइंग टर्म्स। सबसे पहला पॉइंट है आपका कि जो लैंड एंड बिल्डिंग है उसे अप्रिशिएट करना है by rupees two lakh forty thousand और मशीनरी को डेप्रिशिएट करना है बाय टेन परसेंट। और साथ साथ ये भी बताया है कि जो फिफ्टी परसेंट स्टॉक है उसे मोनिका ने टेक ओवर कर लिया है at book value. Provision for doubtful debt जो है वो उसे जो है डेटर पे फाइव परसेंट बनाना है। अभी तक प्रोविज़न कुछ भी नहीं था तो आपको अब प्रोविज़न क्रिएट करना है at the rate five percent on debtors. पूरे फर्म की गुडविल जो वैल्यू करी गई है वो रुपीज़ थ्री लाख है और मोनिका का शेयर जो है हमें एडजस्ट करना है, ठीक है, through the accounts of Lisa and Nisha. यानी गुडविल के लिए हमें एडजस्टमेंट एंट्री पास करनी है through the capital account of partners. It means goodwill account को ओपन नहीं करना है in the books, capital account के थ्रू ही हमें एडजस्टमेंट एंट्री पास करनी है। अगला पॉइंट आपको गिवन है कि total capital of the new firm वो फिक्स्ड है एट रुपीज़ ट्वेंटी सेवन लाख, जो कि लीजा और निशा के नए रेशो में होनी चाहिए और उसके लिए अपने कैपिटल अकाउंट को एडजस्ट करने के लिए, बैलेंस करने के लिए आपको इनके करंट अकाउंट ओपन करने हैं। ठीक है बच्चों, अगर ये नहीं लिखा होता तो ये एडजस्टमेंट कैश के थ्रू करते हैं हम, कैश ला के या निकाल के, लेकिन हमें क्वेश्चन में कहा गया है कि इन्हें अपने कैपिटल अकाउंट को बैलेंस करने के लिए, अपने कैपिटल को नए रेशियो के अकॉर्डिंग रीएडजस्ट करने के लिए करंट अकाउंट ओपन करने हैं। ठीक है बच्चों, अब आपसे मांगा गया है इस क्वेश्चन में कि आपको बनाना है रिवैल्यूएशन अकाउंट, आपको बनाना है पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट एंड आपको बनाना है balance sheet of the new firm, ठीक है, after the retirement of Monica. तो आइए बच्चों शुरुआत करते हैं सॉल्यूशन की। उससे पहले मैं आपको बता दूं कि this is question number forty five of the book Ts Grewal. Chapter का नाम है रिटायरमेंट ऑफ अ पार्टनर और जो एडिशन मेरे पास बुक का है दैट इज 2023।
तो पहले बच्चों रिवोल्यूशन से जुड़े हुए पॉइंट्स की बात कर लेते हैं। आपको लैंड बिल्डिंग को अप्रिशिएट करना है by rupees two lakh forty thousand तो ये आपके लिए फ़ायदे की बात है, जो आपका क्रेडिट साइड में शो किया जाएगा। हम लिखेंगे by land and building rupees two lakh forty thousand credit side of revaluation account. उसके बाद मशीन में इन्होंने कहा है कि उसे टेन परसेंट डेप्रिशिएट करना है। मशीन है बारह लाख की, टेन परसेंट डेप्रिशिएट करेंगे तो बचेगी दस लाख अस्सी हज़ार और टेन परसेंट जो आएगा डेप्रिसिएशन वो आएगा एक लाख बीस हज़ार। जो बचेगा वो तो बैलेंस शीट में लिखा जाएगा। जितना वो डिक्रीज हो रही है that is one lakh twenty thousand, बारह लाख का टेन परसेंट वो आपका रिवोल्यूशन अकाउंट के डेबिट साइड में आ जाएगा। और क्योंकि स्टॉक को मोनिका ने बुक वैल्यू भी टेक ओवर किया है आधे स्टॉक को, तो उससे कोई ना ही कोई नुकसान होगा ना ही कोई फ़ायदा होगा, तो उसको आप रिवोल्यूशन अकाउंट में कहीं नहीं लिखेंगे। और जो डेटर पे आपको प्रोविज़न क्रिएट करना है फाइव परसेंट का, वो भी आपके लिए नुकसान है, जो रिवोल्यूशन अकाउंट में डेबिट साइड आ जाएगा। डेटर्स आपको गिवन है चार लाख, उसका फाइव परसेंट निकालेंगे तो आएगा ट्वेंटी थाउजेंड। अगला पॉइंट बच्चों गुडविल से जुड़ा हुआ है, उससे अगला पॉइंट कैपिटल एडजस्टमेंट से जुड़ा हुआ है। तो रिवोल्यूशन के इतने ही पॉइंट थे, आप देख सकते हैं आपको फ़ायदा हो रहा है दो लाख चालीस हज़ार का और नुकसान हो रहा है केवल वन लाख फोर्टी थाउजेंड का। तो ओवरऑल आपको रिवोल्यूशन के प्रोसेस में गेन हो रहा है वन लाख का, जिसे आप अमंग द पार्टनर्स बांट देंगे इन their old ratio, जो कि है two is to two is to one. ठीक है बच्चों, तो इस तरह से प्रॉफिट जो है डिस्ट्रीब्यूट हो गया अमंग द पार्टनर्स एक लाख फोर्टी, फोर्टी और ट्वेंटी। ठीक है बच्चों, forty thousand, forty thousand and twenty thousand, और हमारा रिवोल्यूशन अकाउंट कंप्लीट हो गया। आइए बनाते हैं partners capital account. Partners capital account की शुरुआत करिए बच्चों विद द ओपनिंग कैपिटल्स, जो कि बैलेंस शीट में दे रखी है, और वो बैलेंस शीट में आपको कैपिटल दे रखी है fourteen lakh, fourteen lakh and three lakh sixty thousand. तो इसको लिखिए बाय बैलेंस ब्रॉट डाउन। उसके बाद बच्चों बैलेंस शीट में अगर कुछ बटने लायक चीज़ है तो वो बांट दीजिए। बटने लायक चीज़ का मतलब जैसे कोई रिजर्व वगैरह, कोई प्रॉफिट लॉस अकाउंट का बैलेंस, कोई पुरानी गुडविल या एडवर्टाइजमेंट सस्पेंस, ऐसा कुछ भी नहीं है फिलहाल। ठीक है बच्चों, फिर आपने जो रिवोल्यूशन का प्रॉफिट निकाला था उसको लिख दीजिए on the credit side of partners capital account. ठीक है बच्चों, तो ये हो गया आपका रिवोल्यूशन का प्रॉफिट। उसके बाद आप देखिए कि क्वेश्चन में कहा गया था कि जेड जो है, जेड मतलब मोनिका सॉरी, वो टेक ओवर कर रही है आधे स्टॉक को एट बुक वैल्यू। तो स्टॉक है आपका दस लाख, उसका आधा हो गया पाँच लाख, और जब मोनिका उसे टेक ओवर करेगी तो वो लिखा जाएगा उसे कैपिटल अकाउंट में debit side to stock account five lakh. अब उसके बाद आ जाइए बच्चों गुडविल के ट्रीटमेंट पर। तो पूरे फर्म की जो गुडविल थी आपके क्वेश्चन में वो वैल्यू करी गई थी थ्री लाख, तो मोनिका के हिस्से गुडविल आ जाएगी three lakh into two by five, जो कि आती है एक लाख बीस हज़ार।
थ्री लाख का two by five that is एक लाख बीस हज़ार। और नया रेशियो हमें इनका गिवन नहीं है लीजा और आ, इसका निशा का। तो ओल्ड रेशियो था पार्टनर्स का two to two to one इसमें से आप मोनिका का हिस्सा हटा दीजिए तो नया रेशियो हो गया टू टू वन वही हो गया इनका गेनिंग रेशियो। और एक लाख बीस हज़ार को इनकी गेनिंग रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट कर दीजिए तो आएगा एट्टी थाउजेंड और फोर्टी थाउजेंड। यानी कि जो मोनिका के हिस्से की गुडविल है एक लाख बीस हज़ार, उसका एट्टी थाउजेंड जो है वो लीजा देगी और फोर्टी थाउजेंड जो है वो निशा देगी। अब हमने मोनिका के अकाउंट में तो लिख दिया है by Liza's capital account by Nisha's capital account, मगर ये हमें साथ साथ उनके डेबिट साइड में ही पोस्ट करना होगा और लिखना होगा to Monica's capital account eighty thousand Liza के डेबिट में और फोर्टी थाउजेंड निशा के डेबिट में। तो बच्चों अब इसके अंदर केवल जो है कैपिटल एडजस्टमेंट करना रह गया है और उस कैपिटल एडजस्टमेंट का मोनिका से कोई मतलब नहीं है। तो मोनिका का जो फाइनल बैलेंस है वो उसके लोन अकाउंट में डाल दीजिए, because कहीं क्वेश्चन में कहा नहीं है कि मोनिका को हम पे ऑफ कर रहे हैं। तो अगर पार्टनर को पे ऑफ नहीं करते हैं उसका बैलेंस तो वो पैसा उसके लोन अकाउंट में चला जाता है। तो कैपिटल एडजस्टमेंट वाला पॉइंट करने से पहले ही हम मोनिका के अकाउंट का फाइनल बैलेंस निकाल लेते हैं बच्चों और उसको उसके लोन अकाउंट में डाल देते हैं। तो मोनिका की क्रेडिट साइड का टोटल आ रहा है fifteen lakh sixty thousand, fourteen lakh plus forty plus forty plus eighty यानी फिफ्टीन लाख सिक्सटी थाउजेंड और डेबिट साइड का टोटल है केवल फाइव लाख, तो उसका जो बैलेंस निकल कर आएगा वो टेन लाख सिक्सटी थाउजेंड निकल कर आएगा, जो उसके लोन अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा। ठीक है बच्चों, तो टेन लाख सिक्सटी थाउजेंड तो मोनिका के लोन अकाउंट में चला गया। अब इनके बारे में बात करते हैं, लीजा और निशा के बारे में। तो हमसे कहा गया था कि जो टोटल कैपिटल है ऑफ द न्यू फर्म वो ट्वेंटी सेवन लाख होनी चाहिए। तो हमें total capital of the new firm दे रखी है ऑलरेडी, बस हमें करना क्या है, इस ट्वेंटी सेवन लाख को इनके नए रेशियो में बांट के इनके कैपिटल अकाउंट में यहाँ लिख देना है, ठीक है, as the closing balance of capitals. तो ट्वेंटी सेवन लाख को बांटिए इनके नए रेशियो में, जो कि टू टू वन हो गया है, ठीक है। तो एटीन लाख आ जाएगा लीजा का और नाइन लाख आ जाएगा निशा का। अब बच्चों क्योंकि हमने इनके क्लोजिंग बैलेंसेस जो हैं अलग से निकालना लिखे हैं, बाहर से लिखे हैं, ठीक है, नॉर्मल तरीके से नहीं निकाले जैसे कि हम यहाँ पे ऐसे निकालते हैं क्रेडिट साइड में से डेबिट साइड माइनस करके। तो इनका कैपिटल अकाउंट अभी बैलेंस नहीं है। इनके कैपिटल अकाउंट को बैलेंस करने के लिए हमें देखना पड़ेगा कि किसकी क्रेडिट साइड बड़ी है और किसकी डेबिट साइड बड़ी है, और जो भी बैलेंसिंग फिगर आएगा वो इनके करंट अकाउंट में डाल दिया जाएगा, जैसा कि क्वेश्चन में कहा गया था। तो आइए पहले लीजा को चेक कर लेते हैं। लीजा की जो डेबिट साइड है इसका टोटल है एटीन लाख एट्टी थाउजेंड और जो क्रेडिट साइड है वो है केवल फोर्टीन लाख फोर्टी थाउजेंड। तो एटीन एट्टी में से फोर्टीन फोर्टी माइनस करेंगे तो फोर लाख फोर्टी थाउजेंड आ जाएगा बच्चों। तो इस एटीन लाख एट्टी थाउजेंड में से जो हमने fourteen lakh forty thousand minus किया, जो बैलेंसिंग फिगर आया फोर लाख फोर्टी थाउजेंड, उसको हमने क्रेडिट साइड में लिख दिया बाय लिजाज करंट अकाउंट।
अब ये जो लीजा का करंट अकाउंट आपने कैपिटल अकाउंट में क्रेडिट साइड लिखा है, इसका मतलब कैपिटल अकाउंट तो क्रेडिट हो रहा है मगर लीजा का करंट अकाउंट डेबिट हो रहा है, और एक debit balance of current account asset side में शो किया जाता है, तो बाद में इसको एसेट साइड में शो करना मत भूलिएगा ऑफ द बैलेंस शीट। अब आ जाते हैं निशा पे। निशा का जो डेबिट साइड है वो नाइन लाख फोर्टी है और क्रेडिट साइड केवल थ्री लाख एट्टी है। अब नाइन फोर्टी में से थ्री एट्टी माइनस करेंगे तो आंसर आएगा बच्चों नाइन फोर्टी माइनस थ्री एट्टी, तो वन ट्वेंटी और four forty, that is five lakh sixty thousand बच्चों। फाइव लाख सिक्सटी थाउजेंड उसका कम पड़ रहा है। Balancing figure five lakh sixty thousand आएगा, जो कि क्रेडिट साइड लिखा जाएगा बिकॉज डेबिट का टोटल उसका ज़्यादा है, ठीक है। और लिखेंगे by Nisha's current account five lakh sixty thousand, ठीक है बच्चों। तो ये निशा का करंट अकाउंट भी जो है वो क्रेडिट साइड आया है, यानी इसकी कैपिटल तो क्रेडिट हो रही है मगर करंट अकाउंट डेबिट हो रहा है, इसका मतलब इसके करंट अकाउंट का बैलेंस भी डेबिट है, ये भी बैलेंस शीट की एसेट साइड में शो किया जाएगा, ठीक है। और इस तरह से हमारे बच्चों पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट तो बन गए, ठीक है बच्चों। हमने मोनिका का लोन भी निकाल लिया जो कि आया टेन लाख सिक्सटी थाउजेंड, जो कि लाइबिलिटी साइड में शो किया जाएगा। हमने इनकी नई कैपिटल भी निकाल ली, निकाल के लिए हम तो दे ही रखी थी ट्वेंटी सेवन लाख, बस नई रेशियो में बांट के क्लोजिंग बैलेंस के तौर पे लिख लिया। और हमने इनका जो क्लोजिंग वो बैलेंसिंग फिगर था इनका, वो करंट अकाउंट के थ्रू एडजस्ट कर लिया। और दोनों के लीजा और निशा दोनों के करंट अकाउंट बैलेंसेस डेबिट आए हैं फोर फोर्टी और फाइव सिक्सटी, जिसे हम अपनी नई बैलेंस शीट में on the asset side show करेंगे। तो आइए अब बना लेते हैं अपनी बैलेंस शीट को भी। तो बच्चों जब बैलेंस शीट बनाई जाएगी ऑफ द न्यू फर्म, तो उसमें आपके लायबिलिटी साइड में ट्रेड क्रेडिटर्स और बिल पेबल और एम्प्लॉयज प्रोविडेंट फंड तीनों में कोई चेंज नहीं हुआ, तीनों को एज इट इज लिख देंगे। उसके अलावा बच्चों अब जो मोनिका का लोन है वो लिख देंगे, बिकॉज का जो कैपिटल है वो तो लिखा नहीं जाएगा, वो रिटायर हो गया तो उसका बैलेंस जो है वो लोन के नाम से लिखा जाएगा, तो उसको लिख लीजिए मोनिकाज लोन अकाउंट। मोनिका का लोन था टेन लाख सिक्सटी थाउजेंड और फाइनली लिख दीजिए capital of Liza and Nisha, ठीक है बच्चों। तो लायबिलिटी साइड में तो ये सब चीज़ें आएंगी। Now come to the asset side. Land building को टेन लाख पहले था, टू लाख फोर्टी बढ़ा के लिखेंगे तो ट्वेल्व लाख फोर्टी थाउजेंड हो जाएगा। मशीनरी को वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड कम करके लिखेंगे तो वो आएगा टेन लाख एट्टी थाउजेंड। आधा स्टॉक तो मोनिका ने टेक ओवर कर लिया था और टोटल स्टॉक था टेन लाख, तो बचा हुआ स्टॉक आएगा फाइव लाख। डेटर्स जो हैं वो तो फोर लाख ही रहेंगे, लेकिन प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स जो हमने क्रिएट किया था वो माइनस करके नेट अमाउंट हम थ्री लाख एट्टी थाउजेंड बाहर लिखेंगे।
और बैंक बैलेंस पे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि ना ही हमने कोई पैसा फर्दर बिजनेस में लाया और ना ही हम कोई पैसा निकाल के ले गए, तो बैंक बैलेंस फोर्टी थाउजेंड ही आएगा। एंड फाइनली बच्चों, इनके करंट अकाउंट लिखना मत भूलिएगा, लीजा और निशा के जो हमने निकाले थे five lakh sorry four lakh forty thousand and five lakh sixty thousand. ठीक है बच्चों, तो इतनी ही चीज़ें आपकी बैलेंस शीट में आनी थी। तो आपकी बैलेंस शीट का टोटल अब आ जाएगा बच्चों, आप करके देखेंगे तो forty two lakh forty thousand आएगा। ठीक है बच्चों, तो इस तरह से बच्चों हमारा ये क्वेश्चन कंप्लीट हो गया है, इसका सॉल्यूशन। और मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको इसका सॉल्यूशन अच्छी तरह से समझ में आया होगा बच्चों।